नमस्कार दोस्तों, Education 24 में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि दोस्तों ba परीक्षा में ये कौन लोग हैं जो love Latter लिखते हैं। तो दोस्तों देखिए, पहले तो आप ये समझ लीजिए कि love Latter जो है परीक्षा के अंदर वही लोग लिखते हैं जिनको परीक्षा के अंदर कुछ नहीं आता है। दो कंडीशन में दोस्तों love Latter लिखते हैं, या फिर परीक्षा से हट के जितनी भी एक्टिविटीज़ होती है, आपने देखा होगा कि अक्सर न्यूज़ में आता है, सोशल मीडिया पे आता है कि एग्जामिनर जब कॉपी चेक करते हैं तो कॉपी के अंदर लिखा हुआ मिलता है कि सर मेरे पास पैसे नहीं थे, मैं पढ़ाई नहीं कर पाया, सर मैं बहुत गरीब हूँ, सर मेरी मदद करो, सर मुझे नंबर दे दो। कुछ लोग love Latter लिखते हैं कि मैं इसे प्यार करता हूँ, ये हो गया वो हो गया, कुछ लोग उस पर दिल बनाते हैं। तो दोस्तों इस तरीके की एक्टिविटीज़ जितने भी लोग करते हैं, ये कौन लोग हैं जो परीक्षा के अंदर love Latter लिखते हैं, कभी अपनी परिस्थितियों के बारे में लिखते हैं। तो दोस्तों देखिए, सबसे पहले तो वो लोग आते हैं इस कैटेगरी में जो लोग सर दोस्तों जिनको कुछ नहीं आता है, यानी कि परीक्षा के अंदर उनको कुछ नहीं आता है, यही वो लोग होते हैं जो लोग ba परीक्षा के अंदर या किसी भी एग्जाम के अंदर, चाहे वो हाई स्कूल हो, इंटर हो, एमए हो, दोस्तों इन परीक्षाओं के अंदर दोस्तों यही लोग होते हैं जिनको कुछ नहीं आता है। वो लोग दोस्तों परीक्षा के अंदर love Latter लिखते हैं, कभी एग्जामिनर से कहते हैं कि सर मेरा नंबर दे दो, कभी लिखते हैं कि सर मेरी परिस्थिति बहुत ख़राब है, कभी लिखते हैं कि सर मैं उसे प्यार करता हूँ। फिर उसके बाद दोस्तों इस तरीके की आप देखे होंगे परीक्षा के अंदर दोस्तों इस तरीके के दिल बनाते हैं दोस्तों, ठीक है, इस तरीके के दोस्तों दिल बनाते हैं, इस तरीके की एक्टिविटीज़ करते हैं। तो दोस्तों परीक्षा के अंदर ये जो जितने भी लोग करने वाले हैं दोस्तों, ये वही लोग हैं जिनको परीक्षा के अंदर कुछ नहीं आता है। और दूसरे टाइप के लोग होते हैं जो बदमाश होते हैं दोस्तों। पहले कैटेगरी के लोग जिनको कुछ नहीं आता है, इस वजह से वो लोग love Latter लिखते हैं। और दूसरे कैटेगरी के जो लोग हैं दोस्तों वो बदमाश होते हैं, उनको जो है कि बस यही सब लिखने से मतलब होता है, परीक्षा हो ना हो, उनकी ज़िंदगी ख़राब हो ना हो, इससे कोई मतलब उनको नहीं होता है। तो दो कैटेगरी के लोग होते हैं दोस्तों जो ये सब लिखते हैं। अब बात कर लेते हैं दोस्तों कि अगर ये लोग इस तरीके की एक्टिविटीज़ करते हैं तो इनके लाइफ में क्या हानि होती है। दोस्तों देखिए, सबसे पहले तो बात ये आती है कि ये जो लोग होते हैं दोस्तों, ये अपने लाइफ को लेकर सीरियस नहीं होते हैं। यानी कि अगर ये लोग अगर सीरियस नहीं है, क्यों नहीं है? क्योंकि दोस्तों अगर ये लोग सीरियस होते तो परीक्षा के अंदर, किसी भी एग्जाम के अंदर, चाहे वो बोर्ड परीक्षा हो, हाई स्कूल हो, इंटर हो, ba हो, एमए हो, इस परीक्षाओं के अंदर दोस्तों न्यूज़ के अंदर या सोशल मीडिया के अंदर दोस्तों इस तरीके की एक्टिविटीज़ देखने को नहीं मिलती कि परीक्षा में अक्सर love Latter लिखा हुआ मिल रहा है, एग्जामिनर जब कॉपी चेक कर रहे हैं तो उनको इस तरीके से लिख, दिल लिखा हुआ मिल रहा है, उसमें नीचे लिखा हुआ मिल रहा है कि सर मुझे पास कर दीजिए, मैं बहुत गरीब हूँ, और नीचे लिखा हुआ मिल रहा है कि सर मेरी परिस्थिति अच्छी नहीं थी, इस वजह से मैं पढ़ाई नहीं कर पाया। तो दोस्तों ये सारी चीज़ें जो है कि सोशल मीडिया पर बहुत तेज़ी से वायरल भी हो रहा है और सामने समाज के अंदर देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों आज के ज़माने में ये सब देखने को क्यों मिल रहा है? क्योंकि आज के टाइम में जो स्टूडेंट हैं दोस्तों वो अपने करियर को लेकर सीरियस नहीं है, और जो लोग करियर को लेकर सीरियस है दोस्तों वो ये सब बातें जो love Latter हो गया, घर की परिस्थिति हो गया, फालतू चीज़ें दोस्तों परीक्षा में कभी नहीं लिखेंगे, क्योंकि वो लोग अपने करियर को बर्बाद नहीं करेंगे। तो दोस्तों आज मैं आपको बता दूं कि जितने भी स्टूडेंट या जो लोग भी परीक्षा के अंदर love Latter लिखते हैं या इस तरीके की एक्टिविटीज़ करते हैं या अपनी परिस्थितियों के बारे में लिखते हैं, फालतू चीज़ें जो भी जो लोग भी लिखते हैं, उनको करियर के लिए बहुत खतरा है, क्योंकि उनका करियर जो है दोस्तों बर्बाद हो जाएगा। क्यों होगा? क्योंकि दोस्तों जो एग्जामिनर होते हैं और इस तरीके की एक्टिविटीज़ करने वाले लोगों का नाम नोट किया जाता है, उसके बाद से उनका एडमिशन दोस्तों उनका खारिज कर दिया जाता है। उनको एडमिशन कभी कभी किसी कॉलेज में नहीं दिया जाता है और ना ही कभी वो दोबारा उस क्लास के, जैसे अगर आप हाई स्कूल में है, इंटर में है, BA में है, एमए में है, अगर इस तरीके की एक्टिविटीज़ लिखा हुआ मिलता है तो दोस्तों बोर्ड की तरफ से ये सख्त लागू नियम है कि आपका जो नाम है दोस्तों किसी भी कॉलेज में नहीं लिया जाएगा और ना ही आप कभी फिर एग्जाम दे पाएंगे। तो दोस्तों अगर आप इस तरीके की एक्टिविटीज़ करते हैं तो प्लीज़ कभी एक्टिविटीज़ मत करिएगा और भूल से भी कभी इस तरीके की बातें मत लिखिएगा और ना ही कभी परीक्षा में love Latter लिखिएगा। दोस्तों ये बहुत गलत बात होता है। अगर इस तरीके से आप करेंगे तो आप अपने ही पैर पे कुल्हाड़ी मारेंगे, साफ साफ मैं कहूँगा। तो दोस्तों ये जितने भी लोग दोस्तों ये सब लिखते हैं ना, ये वही लोग हैं जिनको लाइफ में कुछ करना नहीं है, ठीक है। और दोस्तों दूसरी कैटेगरी, जो पहले कैटेगरी के लोग होते हैं जिनको परीक्षा में कुछ नहीं आता है, तो दोस्तों मैं ये मानता ही नहीं कि परीक्षा में कुछ नहीं आता है। दोस्तों अगर इनको परीक्षा में कुछ नहीं आता दोस्तों ये लोग love Latter कैसे लिख देते हैं? दोस्तों ये लोग अपना दिमाग जो love Latter लिखने पर लगाते हैं, ज़रा सोचिए अगर ये लोग अपना दिमाग प्रश्न का उत्तर लिखने में लगाते, प्रश्न से संबंधित तथ्यों को लिखने में लगाते, तो शायद ये परीक्षा में अच्छे नंबर से नहीं तो कम से कम पास तो हो जाते, ठीक है। लेकिन ये लोग अपना दिमाग जो है love Latter लिखने में लगाते हैं, इस तरीके के दिल बनाने में लगाते हैं। तो मैं ये नहीं मानता कि इनको कुछ नहीं आता। दोस्तों अगर इनको कुछ नहीं आ रहा होता तो अभी तक ये ba के एग्ज़ाम में बैठे नहीं होते, ठीक है। अगर जिसको कुछ नहीं आता है दोस्तों वो तो पाँचवीं, पाँचवीं में भी फेल हो जाता है, दसवीं में नहीं पहुंच पाता। लेकिन ये लोग अगर ba तक पहुंच गए हैं तो इसका मतलब कि ये लोग हाई स्कूल में परीक्षा दिए, इंटर में परीक्षा दिए, हाई स्कूल और इंटर में पास हुए, उसके बाद से ba के अंदर एग्ज़ाम दे रहे हैं। तो दोस्तों मैं ये मानता ही नहीं कि इनको कुछ नहीं आता, इनको सब कुछ आता है। लेकिन ये लोग दोस्तों अपने मन के बढ़े हुए होने के कारण दो, दोस्तों परीक्षा में इस तरीके की एक्टिविटीज़ करते हैं और दोस्तों अपने भविष्य के साथ खिलवाड़ करते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको यही बताना चाहूँगा कि अगर आप भी इस तरीके की एक्टिविटीज़ करने वाले हैं या कर चुके हैं तो दोबारा कभी इस तरीके की एक्टिविटीज़ मत करिएगा, क्योंकि इससे आपकी लाइफ ख़राब हो जाएगी। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही।